Hello friends, good evening, welcome back. तो आज लेके आया कुछ फिगरेटिव्स के ऊपर, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का आ, ये था कि कुछ फिगर के ऊपर दिखाऊं। तो फिगर मतलब किसी एक फिगर को मैं single proper drawing, proper colour shading ऐसा करके नहीं दिखाऊंगा। मैं वाटर कलर स्केच, तो वाटर कलर स्केच कैसे होता है उस तरह से मैं दिखाऊंगा। थोड़ा सा फास्ट होना है, उसके मूड को पकड़ना है और उसी को कलर के ज़रिए हम दिखाएंगे आपको, ठीक है। तो इसे हम वाटर वाटर कलर स्केच के ऊपर करेंगे फिगरेटिव, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। And thank you for welcome, thank you welcome. और हम यहाँ पे तकरीबन सेटअप कर चुके हैं। तो थोड़ा सा अगर मैं इसको जूम आउट करूँ तो आपको ये छोटा दिखेगा। हेलो कन्या, गुड आफ्टरनून। तो मैं बताना चाहूँगा, इससे पहले मैंने दो वीडियो मैंने शेयर किया इससे पहले। Hello Minu ma'am, welcome, thank you for watching. इससे पहले मैं दो वीडियो शेयर किया, उसके अंदर फिगरेटिव की ड्राइंग कैसे करना है, उसके डिवाइड कैसा है, उसके स्केलेटन कैसे बनाना और स्केलेटन से फिगर, फिगर से स्केलेटन वो कैसे बनाना, वो ज़रूर देखिएगा। दो वीडियो है, बाद में मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर उसे अटैच करूँगा। तो आज मैं जो मैं वाटर कलर में ये दिखाऊंगा उसके अंदर भी जैसे स्केलेटन है, स्केलेटन को आपको समझना है और अच्छा हो जाएगा, थोड़ा आसान हो जाएगा। और क्या है कि आप इसे इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि हर फिगर में एक स्केलेटन होता है, है ना, स्केलेटन आप पकड़ना है तो ठीक है। यहाँ पे मैं क्या देख पा रहा हूँ कि स्केलेटन कैसे काम कर रहा है, कुछ इस तरह से इसके जो मूवमेंट है। तो देखो क्या है कि आ, यहाँ पे उसके जो मूवमेंट को पकड़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरह से। तो अगर ये आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए आ, तो बढ़िया रहता है।
मैं बस क्या कर रहा हूँ कि एक फिगर में जो स्केलेटन कैसे होता है उसे मैं इस तरह से ड्रॉ कर रहा हूँ और जिससे कि आसान हो जाता है समझना। इसे मैं proper A to Z draw करके कलर शेडिंग नहीं करूँगा। फास्ट थोड़ा सा वाटर कलर जो स्केच, वाटर कलर स्केच जिसे बोलते हैं उस टाइप में मैं इसे दिखाऊंगा fast. Hello Rahul ji, welcome. Colour की इंक डाल दो जो आप यूज़ कर रहे हो। कलर के पैलेट की बात कर रहे हो शायद। मैं इसे जूम आउट करेंगे थोड़ा सा आपको दिखेगा पैलेट। ये ठीक है, अगर ये ठीक है तो मुझे कोई बताए ताकि आपको कलर पैलेट भी देखे और आसपास में बहुत सारे कचरा है वो भी देखे। <laughs> सॉरी। चलो यहाँ पे मैं स्टार्ट करता हूँ थोड़ा सा स्केच। वाटर कलर स्केच कई बार हम डायरेक्टली ब्रश के जरिए भी करते हैं। तो फिलहाल थोड़ा सा जैसे अभी देखा था थोड़ा सा स्केलेटन कैसा है, कुछ कुछ उस हिसाब से हमें इसे समझना है। तो यहाँ पे क्या है कि प्रॉपर वो चीज़ हम नहीं करेंगे, वो चीज़ नहीं बनाएंगे। आ, हर एक कलर शेडिंग हर एक चीज़ को नहीं, बस यहाँ पे क्या होता है कि हमारे पेंटिंग के अंदर किस तरह फिगर को ऐड करना होता है कहीं पर, तो वो फिगर ऐड करने के लिए कुछ इस तरह से सीखना है। और जैसे ही सीखने की बात आता है तो कम से कम आपके सात आठ छः इंच का वो फिगर होना चाहिए प्रैक्टिस में, तब जाके आप जब कहीं मेमोरी कंपोज करेंगे, मेमोरी के ज़रिए आप कंपोज करेंगे तो आपको ये सब आ, आसानी से आप कर सकते हैं, ठीक है। तो मेमोरी कंपोजिशन भी होने के लिए, मतलब मेमोरी से कंपोज करने के लिए भी आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसी तरह से प्रैक्टिस करना, तो ये फिर एक दो इंच ही नहीं, आ, कुछ इस तरह से छः सात इंच का कुछ फिगर बनाएंगे तो आपको फिर वो अच्छा रहता है। इस तरह से छोटा जब फिगर बनाते हैं उसकी हैंड्स वगैरह जो फिंगर वगैरह डिटेल्स में नहीं किया जाता। इस तरह से मेरे पेंसिल्स ड्राइंग की क्लास चलता है। आज मंडे है, मंडे को है, तो आज के डेट में उसका जो फोर क्लास का जो फ़ी है वन थाउजेंड है, जो कि कैसे Figure Drawing किया जाता है। तो शाम को सात बजे से क्लास चलता है। जिनको ड्राइंग में प्रॉब्लम है वो ज्वाइन कर सकते हैं और क्लासेस रिकॉर्ड भी रहता है, जो अटेंड नहीं कर पाते एट ए टाइम उनको वो बाद में भी देख सकते हैं। तो ऐसे फिगर में क्या है कि हमें ये नहीं दिखाना है कि ये फिगर में वो मैच नहीं करना है कि हाँ यही वो फिगर है कि ये, ये पहचान नहीं देना है। जस्ट आपको फिगर को डालना है सही तरीके से और उसके मूवमेंट को पकड़ना है, ठीक है। तो हमने थोड़ी देर में देखा था कि इसका जो पेल्विक किस तरह से घूम रहा था और उसके जो लेग्स किस तरह से था, ये सब कुछ हमने स्केलेटन के ज़रिए भी हमने थोड़ा सा देखा है। रिलेशन जैसे वो लेग्स फोल्ड किया, उसके हाथ वहाँ तक आना, ये सब चीज़ क्या है कि आपको तभी हो सकता है जब आपके ये क्लियर है कि कहाँ तक हाथ या पाँव कहाँ तक आता है। ये ऐसे में आप डिटेल्स में नहीं करेंगे, जैसे हाथ है वो डिटेल्स में नहीं करेंगे कुछ भी, जस्ट तो कुछ इस तरह से जो महसूस कर पा रहा हूँ मैं फिगर्स के बनावटी वो मैं डाल रहा हूँ, ठीक है। कपड़े के सिलवटे वो सब मूव कराता है कि उसके बॉडी पार्ट को मूव कराता है कि किधर को है, कैसा है। यहाँ पे बहुत सारे जो हेयर वाला पार्ट है यहाँ पे ऊपर से है। जैसे कि मैं कह रहा था कि यहाँ पे डिटेल में नहीं बनाना फिंगर्स हैंड्स को वगैरह, बट हैंड्स का जो साइज है वो आपको एकदम प्रॉपर मालूम होना चाहिए कि क्या साइज होता है। मतलब हमारा जो चेहरा है, चेहरा पूरा ये चिन से फोरहेड का ऊपर हेयर लाइन तक ढक जाता है, तो इतना हमें मालूम होना चाहिए, तो उतना हमें वो करना है। तो कुछ इस तरह से हमको देखने को मिल रहा है, बहुत ही प्यारा सा ये फोटोग्राफ है।
ओके, चलिए अभी थोड़ा कलर करते हैं इसे। तो वाटर कलर स्केच करेंगे जैसे कि मैं कह रहा था, और ये बड़े-बड़े प्रैक्टिस करेंगे तब जाकर आप जब छोटे का भी करते हैं तो वो आपको छोटे में वो आप कर पाएंगे उस। इसके अंदर बहुत लाइट एंड शेडोज़ जो देखने को मिलता है उसे ज़रूर मेंटेन करना होता है। इसी तरह से आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपके, आप जब कभी पेंटिंग करेंगे, पेंटिंग के अंदर आप उसे आ, फिगर को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। विदाउट प्रैक्टिस से आप सोचेंगे कि वहीं पे आप एडजस्ट करेंगे, वो नहीं हो सकता। तो ये सब प्रैक्टिस में आता है कि प्रैक्टिस करेंगे तो फिर वो उस समय आप उसमें ऐड ऑन कर सकते हैं। बस मैं जहाँ जहाँ जैसे जैसे कलर का वेरिएशन देख रहा हूँ वो यूज़ कर रहा हूँ। मैं देखना है कि कितने कलर है। कुछ इधर उधर हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं ना, क्या फ़र्क पड़ता। मेन जो इसका मूड को पकड़ना है ताकि आप जब जब भी वाटर कलर फिगरेटिव इस तरह से उसमें आप डालेंगे तो उसमें आपको इन चीज़ का ज़रूरत पड़ेगा। हेलो मिस्टर मैम, जो भी कपड़े का क्लॉथ जैसे भी चल रहा है मैं उसे यूज़ कर रहा हूँ।
इस समय देखो एक दूसरे के साथ कलर मिक्स हो रहा है, कोई बात नहीं, क्या फ़र्क पड़ता है, बट प्रैक्टिस ज़रूरी है और वाटर कलर के साथ प्रैक्टिस ज़रूरी है। कई बार आप अच्छा ड्रॉ करते हैं बट कलर के साथ आप ठीक से मेंटेन नहीं रख पाते, तो वो कैसे हो सकता है मेंटेन? आपको प्रैक्टिस से ही हो सकता है वो मेंटेन। तो जो भी कुछ हम करते हैं वो प्रैक्टिस के साथ ही वो सही हो सकता है। तो बहुत एफर्टलेस तरह से मैं कर रहा हूँ, जस्ट इसे लाइट एंड शेडोज़ का कुछ अंडरस्टैंडिंग करना है। बर्न्ट अंबर के कलर था, उसके साथ थोड़ा अल्ट्रामरीन के साथ मैं डार्क करके कुछ जैसे शेलवट दे देंगे। तो जस्ट स्ट्रोक से वो डायमेंशन ले लेता है। मैं आज आपको ये शेयर करने आ रहा हूँ कि किस तरह से करना है, मतलब करना तो है, क्रिएटिव किस तरह से करना वो मैं शेयर करने आ रहा हूँ। तो इस तरह से क्या एंजॉय के साथ आप कीजिए ज़रूर, दिक्कत नहीं, और मज़ा आएगा आपको। और आजकल तो नेटवर्क मतलब इंटरनेट में पिंटरेस्ट से मैंने लिया ये सब सब्जेक्ट मैं मैक्सिमम लेता हूँ क्लास के अंदर, तो पिंटरेस्ट के मैं डाउनलोड करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि एक मूड को कैप्चर करने की कोशिश किया। हेलो विनोद जी, अमृता जी, दर्श प्रिया जी, सभी को वेलकम। और बस मैं फिगरेटिव के ऊपर थोड़ा सा दिखाने के लिए आया हूँ। तो यहाँ पे जो चेहरा है, चेहरा में जो नोज़, आई, ये सब मैटर नहीं करता, पूरा फिगर के जो मूवमेंट को मैटर करता है और उसके बनावटी, उसकी ड्राइंग थोड़ा ध्यान रखना है, कौन सा चीज़ क्या कितना बड़ा है, हाथ है तो कितना नीचे तक आ रहा है, यहाँ पे फोल्ड हो रहा है तो कहाँ तक जा रहा है, है ना। कुछ कुछ शेलवटे या लाइट एंड शेडो से मैं उसके जो मोल्ड या क्या बोलूँ उसके डायमेंशन क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूँ।
बहुत मिनिमम स्ट्रोक्स जो कि आपके सामने है यूज़ कर रहा हूँ और जिससे मैं तो हर जगह वो शेडिंग आएगा। अगर कुछ डायमेंशन क्रिएट करना है तो शेडिंग तरह से। तो मैं बहुत बोल्ड बोल्ड स्ट्रोक्स का शेडिंग यूज़ कर रहा हूँ, देख ही पा रहे हैं, और बिल्कुल एफर्टलेस और वो स्ट्रगल नहीं, मतलब स्ट्रगल तो होगा शुरू में, आपको हो नहीं पाएगा, पर धीरे धीरे वो उस तरह से काम को नहीं करने की, स्ट्रगल करने के लिए, आपको एंजॉय करने के लिए करेंगे तो ये धीरे धीरे हो जाएगा। वो एंजॉय में आने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, थोड़ा पैसे पहले पेंसिल से कीजिए, फिर उसे धीरे धीरे कलर के ज़रिए ट्राई कीजिए। कई बार मैं बोल रहा था जैसे कि पेंसिल से आप कर लेते, कलर करते समय वो ख़राब कर लेते, तो ये सबके साथ होता है, हमारे साथ भी हुआ है और अभी भी हो रहा है कि उतना परफेक्ट तो नहीं कर रहा हूँ, बट मैं आपको प्रोसेसिंग बता रहा हूँ कि किस तरह से किस तरह से आप इनको कर सकते हैं। तो देखो एक मूड को पकड़ा, इस ड्राइंग को पकड़ा। उससे पहले मैं बताया था इस क्लेटोन को कैसे, आपको एक बार अंडरस्टैंडिंग करना है इस तरह से स्केलेटन बना के। तो स्केलेटन के ऊपर भी वीडियो है मेरा, दो वीडियो है तो फिगरेटिव के ऊपर, वो भी ज़रा देखिए। तो आपको कभी भी कुछ सर्च करना है ना, तो अगर मेरे चैनल पे वीडियो देखना है तो आप टाइप कीजिए Achintya portrait, Achintya sculpture, Achintya clay tone, Achintya figurative, तो ऐसे करके लिखेंगे तो आपको वीडियो सर्चिंग में आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से देखिए कितना सिंपल और कितना मस्त लग रहा है ये। और यही मान लो कि हम अगर छोटे में अगर हम बनाते हैं, कितना अच्छा काम हो जाता है, एक मतलब पेंटिंग कितना मस्त लगता है कि ऐसे एक फिगर आप डाल दिया ना। थोड़ा सा बैकग्राउंड में कलर देता हूँ ताकि थोड़ा हाईलाइट बाहर आ जाए। डायमंड। तो आपको ये कैसा लग रहा है आप ज़रूर कमेंट बताइए। और आप ही आप ही में से कह रहे थे कि जैसे कुछ फिगरेटिव का क्लास लेके आए, क्लास तो नहीं है, बस ऐसे ही मैं शेयर कर रहा हूँ आपको। तो कुछ इस तरह से आप खुद प्रैक्टिस करेंगे आ, तो अच्छा होगा, अच्छा लगेगा आपको भी और आप खुद कर सकते खुद से, ठीक है। तो कुछ इस तरह से प्रैक्टिस कीजिएगा ज़रूर। मैं नेक्स्ट पे चलता हूँ। मैं इस तरह से तीन आ, जो लेके आया सब्जेक्ट उसे मैं दिखाता हूँ।
ओके, ये है नेक्स्ट, ठीक है। ओके, थैंक यू। बहुत सारे लोग आ, जुड़े हैं। क्या मुझे जूम करना है या ठीक है इस हालत में, वो आप बता दीजिए। मैं इस तरह से इसे बड़ा भी करके दिखा सकता हूँ आपको, अदरवाइज़ थोड़ा पैलेट के साथ ऐसा भी आप देख सकते हैं। अगर ये परफेक्ट है तो ठीक है। Okay, thank you, thank you mister ma'am. Okay, second में फिर चलते हैं। फिर देखो इसका स्केलेटन दिखाऊंगा पहले। आ, मैं यहाँ पे बेस्ट पेंटिंग नहीं बनाने आया, आपको कैसे प्रैक्टिस करना वो पता नहीं आया। तो यहाँ पे देखो कि जैसे वो सब्जेक्ट है उसका स्केलेटन कैसे तैयार करना है। कि अगर आपको भूत बनाना आ गया तो आप सब कुछ बना सकते हैं। हमें हमेशा फिगर के फिगर को कपड़े के अंदर क्या है सिलसिला वो उसे जानना है। कपड़े के अंदर किस तरह से काम कर रहा है उसे जानना। उसे जानने के लिए आपको न्यूड फिगर को स्टडी करना पड़ेगा ज़रूर। तो न्यूड फिगर ना सही, बट जो जिसमें आपको कपड़े कम हैं इस तरह से फिगर्स भी बहुत सारे हैं। आप पिंटरेस्ट में लिखिए कि figure drawing reference, figure drawing reference, तो उसी तरह से आपको मिल जाएगा कुछ इस तरह से फिगर्स जो कि आपके काम आने वाला है, ठीक है। तो इस तरह से स्केलेटन होता है आ, आदमी के टाइम, मतलब जब मेल वाला आप सब्जेक्ट बना रहे हो, ये पेल्विक वाला एरिया इससे थोड़ा सा छोटा रहेगा, और जब फीमेल बना तो इसी पेल्विक को थोड़ा सा बड़ा करना है। और ये सेंटर में कटिंग आता है। लेडीज़ के टाइम, जेंट्स के टाइम थोड़ा सा नीचे आएगा। ये मैं उसमें भी कवर किया। अब ज़रूर देखिएगा मेरे जो स्केलेटन वाला जो कि फिगर को कैसे बनाना है, ठीक है। तो मैं कोशिश करूँगा इसके डिस्क्रिप्शन में भी उसको शेयर करने की, बाद में हो पाएगा वो। तो ये कुछ इस तरह से हमें स्केलेटन देखने को मिल रहा है। तो आपको एक खुद को एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो गया कि कैसा है। और देखो हमारा हाथ जब साइड में होता है कुछ इस तरह जांग तक आता है ना, हाथों को ऐसे नीचे रख देंगे तो यहाँ तक आता है। तो वो थोड़ा ऊपर गया तो ऊपर गया थोड़ा।
ओके, तो और हाँ, इसके साथ साथ जैसे शोल्डर लाइन, जैसे इसका शोल्डर लाइन कैसे था, ऐसा था, इसका शोल्डर लाइन ऐसा है, तो वो शोल्डर लाइंस को ध्यान में रखना है, ठीक है, तो अच्छा होगा फिर। ओके, तो यहाँ पे हमने क्या किया, वो क्या है, सीधा है पीछा है, वो भी थोड़ा सा देख सकते हैं आप। ये गर्दन है तो कितना दिख रहा है गर्दन के, वो शोल्डर लाइंस कहाँ से निकल रहा है, तो इस तरह से आप स्टडी ज़रूर कीजिएगा। तो मैं अंडर हैंड को, अ, पेंसिल्स को पकड़ता हूँ, जिससे कि शोल्डर से स्विंग होता है और बड़े आसानी से बड़े छोटे ड्राइंग को आप कर सकते हैं। तो वाटर कलर में उतरने के लिए आपको पेंसिल्स का क्लियर होना चाहिए और, अ, पेंसिल्स में आपके अगर ड्राइंग क्लियर है फिर जाके आप किसी भी मीडियम कर सकते हैं। देखो यहाँ पे जैसे हम कह रहे थे कुछ पेल्विक, सॉरी क्लेटन का जो ऊपर हिप, तो वो सब प्लानिंग करके आप यहाँ पे जो भी कपड़ा वगैरह जो भी अभी डालना चाहते हैं डाल दीजिए। अगर जिनको डायरेक्टली आप कैचिंग करके ड्रॉ कर सकते हैं तो उनमें भी कोई दिक्कत नहीं, वो भी आराम से कर सकते हैं, ऐसे कुछ इशू नहीं कि नहीं कर सकते। ब्लैंकेट है थोड़ा सा ऊपर फूला हुआ सा होगा ये ऊपर से थोड़ा से लाइन, जो वो प्लानिंग करते वो फाइनल नहीं है, ठीक है। वो प्लानिंग के खुद के लिए एक प्लानिंग होता है, उसके बाद थोड़ा बहुत एडजस्ट जो भी होता है वो आपको करना है, ठीक। तो देखना है चेहरा का साइज हिसाब से, है ना, बहुत कुछ आता है ओनली।
जब इस तरह से काम करते हैं तो आपको हाथों को कैसे करना है, इस तरह से बनाना है। तो फिगर को नहीं बनाना, फिंगर को नहीं बनाना है, ऐसे, ऐसे हाथों को डालना है। ऐसे डाल रहे हो, फिंगर बनाते वो बहुत भद्दा सा दिखता है और डालना नहीं, इससे भी आपके मूवमेंट पकड़ में आता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको डालना है। Thank you Mamta ma'am, thank you so much. Okay, तो चलो फिर क्लॉथ क्या है, क्लॉथ जो है बाद में आप डालेंगे तो इस तरह से ठीक रहता है। यहाँ पे जो है हाथों का बहुत बड़ा कंफ्यूजन है कि कहाँ पे कपड़े, सिलवटे बहुत कुछ है वैसे देखा जाए तो। तो ये लिखा है इसलिए मैं कि देखो कि इस तरह से सिचुएशन आता है, बट हमको उसके अंदर क्या है उसे समझने के लिए हमें उसे प्रैक्टिस करना पड़ेगा। शंकर प्रधान आपका Online class करना चाहते हैं? <laughs> ओके, मेरा जो व्हाट्सएप नंबर है उसमें व्हाट्सएप कर दीजिए, मैं आपको डिटेल्स शेयर करता हूँ, ज़रूर कीजिए। तो थोड़ा सा जो हाथों के हाइट के हिसाब से मेरा जो लेग्स है थोड़ा सा नीचे तक जाना चाह रहा है, कुछ इस तरह से, ठीक है। मैं यहाँ पे अपना नंबर शेयर कर रहा हूँ। जिनको क्लासेस ज्वाइन करना है तो वो व्हाट्सएप कर सकते हैं मुझे, इससे मैं आपको डिटेल्स शेयर करूँगा। तो जिनको Figure Drawing नहीं आता, कैसे Figure Drawing करना, पर्सपेक्टिव समझ में नहीं आता, एक portrait आ, कुछ आ, एक पर्सपेक्टिव के ऊपर ड्राइंग रहता है, कुछ फिगरेटिव के ऊपर ड्राइंग रहता है। ये जब ड्राइंग क्लास की डिज़ाइन है। तो हर मैं मंडे को सात बजे क्लास लेता हूँ, किसी भी मंडे ज्वाइन कर सकते हैं, आज भी है वैसे सात बजे। तो चार क्लास के लिए आज के डेट में आपको one thousand, only one thousand पे करना है, चार क्लास आपको मिलेगा। उसमें क्या होता है कि मैं आपको पहले से रेफरेंस कुछ देता हूँ ताकि आप खुद से प्रैक्टिस करके सबमिट करेंगे। उसके बाद क्या होता है कि मैं आ, उसे दिखाता हूँ कि किस तरह से बनाया जाता है, ठीक है। थोड़ा सा छोटा होगा, जिसे मैं कह रहा था कि इस एरिया से मतलब ज़्यादा नीचे जा रहा था, हल्का सा छोटा कर दिया इसलिए। ओके, तो अभी इंटरेस्टिंग क्या है कि इसे वाटर कलर में कैसे करना। तो वाटर कलर स्केच कर रहा हूँ, तो डिटेल्स नहीं, मतलब एक एक चीज़ को नहीं, वाटर कलर स्केच कर रहा हूँ यहाँ पे। तो एक ही फ्लो में कलर टू कलर मिक्सिंग भी हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। उसी में से जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा ड्राई होता जाएगा वैसे वैसे हम क्या करते हैं कि कलर ऐड ऑन करते हैं। ऑरेंज, येलो ऑरेंज कलर है कुछ, और ब्राइट सा कलर देना है। तो हम ब्राइट ऑपेरा के साथ येलो ऑरेंज को यूज़ कर रहे हैं। और ब्राइट कलर देना है, जो भी येलो कलर देना है, लाइट कलर, येलो कलर, ये जब कलर हम यूज़ करते हैं ध्यान रखिएगा, बहुत सारे कलर देने से वो ब्राइट नहीं होता। हाँ ज़रूर कॉल कर सकते हैं आप, व्हाट्सअप कर दीजिए, मैं आपको डिटेल्स भेज देता हूँ क्लासेस का। और जो मतलब क्या होता है कि हमें लगता है कि वो लाइट करके दिखाना है, मतलब ब्राइट सा दिखाना, येलो flowers हो गया, येलो कुछ भी, ऐसे कुछ लाइट कलर का सब्जेक्ट पे कभी भी आप कलर को ठीक करके लगा के वो आप नहीं दिखा सकते। तो उसे बार बार पतला करके या उसके आसपास में कुछ कलर शेडिंग से आप उसे आ, दिखा सकते। मैं टोटली यहाँ पे इस कलर को यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे कुछ बैग सा है यहाँ पे और प्लास्टिक सा है, कलर में परिवर्तन करता है।
देखा जाए कुछ भी नहीं है, देखा जाए बहुत कुछ है। तो यही है पेंटिंग का खेल। यहाँ पे कुछ ब्लैंकेट है, मैं बिल्कुल इजीली और बहुत मतलब सिंपल करके करता हूँ। ऐसे आप प्रैक्टिस करना है, ऐसे करते करते क्या आपको भी खुद को भी ब्रशेस कलर के ऊपर कंट्रोल आएगा। मैं आपके कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए आ रहा हूँ, मैं आपको आप कर सकते हो वो मैं बताने के लिए आया हूँ। बस ये ये भी वही कलर है जो मैं बैग तो भूल ही गया, बैग डालना, फिर भी कोई देर नहीं है। पहला इधर डाल, यहाँ पे थोड़ा सा हाथ बाहर आ रहा है, यहाँ पे मैंने मुट्ठी थोड़ा हल्का सा दिखा दिया ऐसे इशारा करके। वेट एंड वेट है, बंट अंबर ले लिया, थोड़ा ऑरेंज, थोड़ा अल्ट्रामरीन, जस्ट डार्क कलर किया। यहाँ पे मैं वो कौन है बस मैं इसके और इसके प्रोपोर्शन को पकड़ने के लिए लाइट एंड शेड यूज़ करूँ। अल्ट्रामरीन के साथ एलिजरिन क्रिम्सन ऑरेंज, क्या होता है किसी भी चीज़ को दिखाने के लिए वन साइड लाइट होगा, वन साइड शेडिंग होगा, वो थोड़ा सा करना है। इस एरिया में टोटली जो है शेडो पार्ट है।
तो इस तरह से आप वाटर कलर स्केच जो है ज़रूर करें। यहाँ पे ड्राई हो गया तो मैं थोड़ा गीला करता हूँ। मुझे बहुत पसंद है कि गीले गीले पे काम करना, और कलर खुद से जो स्प्रेड होके काम होता है वो सबसे अच्छा होता है। हेलो सुमित जी एंड मनीषा जी। हाँ हाँ, जय हिंद। इसमें देखो वो शलवटे बड़ा क्विकली आ जाता है और आसानी से हो जाता है। नेचुरल लगने के लिए थोड़ा सा कंटिन्यू नहीं जाने देना, मतलब कहीं कहीं ब्रेक कर दिया वो इस तरह से। Drawing art Dharmendra Sharma ji, thank you so much. तो यही सिंपल इसी तरह से आपको ट्राई करना है। अभी देखो यहाँ पे वैल्यू क्रिएट करना है थोड़ा, जहाँ कंट्रास्ट देना है यहाँ आपको कंट्रास्ट। तो आपको ये, ये जो है आपको प्रैक्टिस करना है, तब जाके आप जब, जब कभी कंपोजिशन बनाते हैं उसमें आप बना सकते हैं। विदाउट ये वाला प्रैक्टिस करके आप नहीं बना सकते, ध्यान में रखना। तो वाटर वो कलर टू कलर क्या है वो मिक्स होके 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 अलग अलग थोड़ा थोड़ा होते जा रहा है, ठीक है। Thank you Jyoti, Jyoti ma'am. यहाँ पे और एक है कि उसमें ये वाला बहुत इंटरेस्टिंग है। तो ये एक मूवमेंट को जो कि यस, इसमें क्या है कि रन मतलब दौड़ रहे तो उसके जो मूवमेंट को पकड़ना है, ड्राइंग भी तो है और कुछ कलर के ज़रिए उसके मूवमेंट को भी पकड़ना है।
इससे आ जाता है हम स्केलेटन के ऊपर। एक बार स्केलेटन ज़रूर बनाया करो आप लोग, क्योंकि ये ज़रूरी होता है थोड़ा। स्केलेटन कैसा है इसका कि शोल्डर लाइन से वो मालूम चलता है कि कैसा है। शोल्डर लाइन कुछ ऐसा है। और जो फीमेल का हमने बोला था कि पेल्विक एरिया थोड़ा सा बड़ा करना है इससे। तो ये वाला लेग्स क्या है कि ऊपर है और ये वाला जो लेग्स है पीछे है। और उसके बाद जो हम्म, इसके बाद जो इसके जो हाथों का बॉडी का जो मूवमेंट है उसे थोड़ा सा देखना है। हाँ, ये हो गया स्केलेटन इसका, है ना। शोल्डर कैसा है, हाथ कहाँ पे जा रहा है, कपड़े को पकड़ रहा है, उसी के ऊपर जब आप इस कपड़े को आप डालेंगे फिर उसके तो मूवमेंट जो है वो क्रिएट हो जाएगा। गर्दन का हाइट, बालों का उड़ना, ये सब चीज़ उसके अंदर फिर आ जाएगा, ठीक है। हाँ, वाटर कलर हार्ड वर्किंग लगता है आपको इसलिए कि आपको उसके टेक्निक्स को आपको अचीव करना है। आप जब टेक्निक्स अचीव करेंगे तो बहुत इजी लगेगा। क्या आ, सर हम नॉर्मल पेपर पे प्रैक्टिस कर सकते हैं? ज़रूर नॉर्मल पेपर पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपके वो ड्राइंग शीट पे, चार्ट पेपर जो बोलते हैं, आर्ट पेपर, ऐसे में भी कुछ कार्टिस पेपर भी कर सकते हैं, तो कोई इशू नहीं है।
जो भी कुछ आपको सीखना है थोड़ा सा ठहराव चाहिए, थोड़ा सा आपको पेशेंस ज़रूर चाहिए, नहीं तो नहीं सीख। कुछ सीखना है और आप वीडियो भी नहीं देख सकते तो नहीं सीख सकते, है ना। तो ये है। चलिए यहाँ पे जो स्केलेटन के बारे में समझ लिया, अभी यहाँ पे मैं ड्रॉ करता हूँ। फोटो का भी थोड़ा सा नीचे से हुआ, जिसके वजह से उसके जो गालों का ही वो वाला हिस्सा दिख रहा है नीचे का। चलो पहले मैं प्लानिंग कर लेता हूँ कि कहाँ पे क्या सामान है। और भी टेक्निक्स है कि किस तरह से इसे ड्रॉ करना है। <clears throat> जैसे उसके कुछ ट्यूब सा उसके जो भी महसूस होता है उस तरह से भी हम इसे ड्रॉ करते हैं। तो जो अभी ज्वाइन किया उनको भी मैं बताना चाहूँगा ज़रूर कि जिनको figure drawing, portrait drawing, perspective अभी तक क्लियर नहीं है तो वो सीख सकते हैं Online class के ज़रिए, जो कि ड्राइंग क्लास मेरा चलता है हर मंडे को। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स वहाँ पे वो अपना ड्राइंग को इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं।
वो ज़्यादा ज़रूरी है। आप एडवांस क्लास ज्वाइन करके एडवांस नहीं सीख सकते, आपको basic drawing, basic water colour drawing, water colour सीख के ही आप जो भी एडवांस लेवल में पहुंच सकते हैं, ठीक है। आपके सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि वो बेसिक को क्लियर करना। तो मैं उसके बाद क्या होता है, जो बेसिक के बाद Intermediate जो क्रॉस करते हैं फिर उनको एडवांस ऐसा कुछ मैं सजेस्ट करता हूँ टाइम टू टाइम। तो मैं हमेशा आपको क्लासेस के बारे में मैं बताता हूँ, क्योंकि मैं मुझे मैं बिल्कुल कॉन्फिडेंस हूँ कि आपको मैं सिखा सकता हूँ इस मामले में, कि बहुत इजी तरीके से हर चीज़ को मैं आपको सिखा सकता हूँ। कई बार आप मार्केट में भी जाके आ, वो फिगर्स को ड्रॉ कर सकते हैं, वो अच्छा रहता है, सामने से वो हिलता डुलता वाला। यहाँ पे देखो आप फिगर फिंगर में नहीं बनाना, बस उसके मूवमेंट को पकड़ना है। कुछ कपड़े के शलवटे जो कि मैं गीले गीले पे मैं उसे बनाऊंगा, और जिससे वो मूवमेंट आएगा कि वो दौड़ने का या इस तरह से कपड़े को पकड़ के दौड़ने का वो महसूस आपको आएगा। चलिए इसे भी कलर करके देखते हैं।
इंजन मैं जो पेपर यूज़ कर रहा हूँ ये एकेडमी पेपर है बाओंग का, बाओंग एकेडमी पेपर है, अच्छा है इसे काम करने के लिए। तो ये स्टूडेंट्स लेवल में ठीक है। चाइना में कहा जाता है कि ये एकेडमी स्टूडेंट्स के लिए ये बनाया ये पेपर, और ये मैं हाल ही में ये जो stilllife आप देख रहे हो ये इसी पेपर में बनाया मैंने। अभी ऊपर वाला पेपर निकल के ये काम करो तो आप देख पा रहे हो stilllife इसी में किया है, काफ़ी अच्छा पेपर है बाओंग का एकेडमी। तो और एक बात मैं इसके साथ शेयर करूँगा, मैं ई बी एस जो कि चंडीगढ़ से उसका मैं ब्रांड एम्बेसडर हूँ। तो जो भी कोई मुझसे जुड़ा हुआ है आप मुझे व्हाट्सअप करें, मैं नंबर पिन करके रखा, आपको ऑनलाइन सामान लेना है तो आपको अच्छा बेनिफिट के साथ मेरा कूपन कोड आपको शेयर किया जाएगा। आ, तो वो कूपन कोड के ज़रिए आप आराम से बड़े आसानी से बहुत सारे बेनिफिट आप ले सकते हैं। मैं पर्सनली उनसे बात किया है कि जो स्टूडेंट्स मेरे थ्रू आएंगे उनको बेनिफिट दिया जाए। तो आप मेरे मुझे व्हाट्सअप करें, आपको कूपन कोड दे दिया जाएगा। और ऑनलाइन में आप सारी चीज़ परचेस कर सकते हैं, हर सामान वहाँ अवेलेबल है, भी कुछ आप लेना चाहते हैं। यहाँ पे क्या है कि जैसे कि ये रेड येलो ये सब कलर जो है उसके लाइट टोन को पहले यूज़ करना है हाँ, अच्छी तरह, नहीं तो आप उसको डायमेंशन क्रिएट नहीं कर सकते। और देखो कितना वाटर वाटर के साथ नीचे आ रहा है वो, मतलब लगाते हुए वाटर के साथ मैं नीचे लेके आ रहा हूँ। इसके जो फिगर्स जो है वो थोड़ा सा येलो येलो में है और बाकी जो क्लॉथ देखने को आ रहा है वो रेड मैरून। मैं कह रहा था कि इस तरह से मैं वेट ऑन वेट पे आ, ये दिखाऊंगा, ठीक है। उसका जो भी कॉस्ट है आप आ, मेरा कूपन कोड लगा के चेक कीजिए। चेक करने में क्या जा रहा है, व्हाट्सअप कीजिए, मैं आपको कूपन कोड दे दूंगा। बट रेट का कुछ भी अप एंड डाउन हो सकता है ना, क्या बताऊँ अभी। आपको बेनिफिट होगा तो आप ले लीजिएगा।
तो कुछ इस तरह से जो कि कलर को मैं मिक्स करता हुआ नीचे आया। ओके, इस समय कुछ कुछ हल्का हल्का ड्राई हो रहा है, तो एलिजरिन क्रिम्सन, ऑरेंज, थोड़ा सा अल्ट्रामरीन, तो ये जो शेलवटे में बताया था कि गीले गीले पे ज़्यादा सॉफ्ट होता है, आप देख ही पा रहे हो। ऊपर हिस्सा में थोड़ा थोड़ा ड्राई हो गया, बट ठीक है, थोड़ा बहुत चलेगा। यहाँ पे जैसे बहुत ज़्यादा गीला है तो आपको थोड़ा सा उसका टाइमिंग भी देखना होता है। बहुत जल्दी जल्दी में आप डालेंगे तो भी क्या होता है कि स्प्रेड होके लाइट वाला एरिया में चला जाता है। तो इस तरह से जो स्टाइल है वाटर कलर स्केच आपको करना चाहिए। इसी से आप जब भी आप फिगर डालेंगे आपके सिटीस्केप लैंडस्केप में बड़े आसानी से आप डाल सकते हैं। उससे पहले ये आपको सीखना है। और ऐसे में क्या है कि अच्छा हुआ ख़राब हुआ जो भी हुआ आपका ही रहा ना, क्या दिक्कत है। बट नहीं करने से नहीं होगा, आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। कलर के वैल्यू को समझ के आप और स्केल बढ़ा सकते हैं डार्क का।
ममता मैम कह रहे हैं सर आपकी क्लास अटेंड की है, आपकी क्लास लेने का तरीका बहुत अच्छा है। Thank you so much Mamta ma'am. हम्म, हम्म। हाँ, मेरे क्लास के जो भी क्लासेस है उसमें क्या करता हूँ कि रेफरेंस पहले दिया जाता है। जो भी आ, आज के डेट में इंस्टाग्राम में पोस्ट वगैरह करते हैं तो वो इसलिए बिंदास पोस्ट करते हैं मेरे क्लास में अटेंड करने के बाद भी, क्योंकि वो मुझे फॉलो नहीं करते। फॉलो करते हैं आफ्टर क्लास में, वो सीखते हैं, आ, पूरा पूरा फॉलो नहीं करते। जैसे कोई सब्जेक्ट मैं पहले दे देता हूँ तो स्टूडेंट क्या करते हैं अपने कोशिश से पहले काम करते हैं, फिर मैं उसी सब्जेक्ट को बाद में मैं उनको दिखाता हूँ कि इस तरह से ये और आसान और अच्छा हो सकता है। तो ये टेक्निक से क्या होता है मैं सिखाता हूँ, और जिससे कि पूरा पूरा फॉलो ना करते हुए भी पूरा पूरा सीख जाते हैं। ये मेरा इस तरह से मैंने ऐसे सोचा है कि इस तरह से मैं सिखाता हूँ, और वो जो सबमिट करते उसके बाद जो काम खुद से करके उसको मैं रिव्यू करता हूँ। तो क्या होता है कि देखिए यहाँ पे भी आप, आप मेरा पेंटिंग देख रहे हो, फेसबुक में भी मेरा पेंटिंग देखते हैं, और भी मास्टर आर्टिस्ट बहुत सारे दुनिया में उनका भी देखते हैं। आपके पेंटिंग कौन देख रहा है, आपके पेंटिंग को देखना पड़ेगा। अभी सपोज करो कि आप आपके पेंटिंग मुझे भेज दिया, पचास लोग भेज दिया, मैं बस वेरी नाइस ही कहूँगा, उसके आगे नहीं कह सकता कुछ भी, ना ही मेरे पास इतना टाइम होगा। बट हाँ, किसी क्लास के ज़रिए किसी इस तरह से जो प्लानिंग किया गया कि हाँ उस क्लास के ज़रिए, तो वहाँ पे आपको ये क्रिटिसाइज़ किया जाता है। क्रिटिसाइज़ तो नहीं बोलूँगा, उसके इम्प्रूवमेंट के लिए उसकी जो कमी है वो बताया जाता है, तो वो ज़रूरी है, तो वो है क्लास। मैं बार बार मैं क्लास का शेयर करता हूँ क्योंकि मुझे पूरा विश्वास है कि मैं आसान आसानी से सिखा सकता हूँ, और बहुत सारे आर्टिस्ट अच्छा काम कर रहे हैं आज के डेट में, आपको भी मालूम होगा। तो ये wet and wet wet and wet इस पर टचअप करते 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 हो रहा है, ठीक है। इसी तरह से आप भी फिगर्स को प्रैक्टिस कीजिए ज़रूर, आप ही को प्रैक्टिस करना पड़ेगा, नहीं तो नहीं होगा।
तो यहाँ पे क्या क्या नहीं करना है मैं बताता हूँ। जब इस तरह से आप फिगर बना रहे हो, आँखें, नाक, कान ये सब नहीं बनाना है, हाथों में उंगलियाँ नहीं बनाना है। थैंक यू ज्योति जी कहते हैं सर आप बहुत अच्छे से बताते हैं, शुक्रिया शुक्रिया। बहुत सारे वीडियोस है मेरे, साढ़े छः सौ वीडियोस है इस चैनल में, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको बार बार एल्गोरिदम आपको अच्छा अच्छा वीडियो आपको भेजेगा। Thank you Abhik Dutta ji. हाँ ज्योति मैम कह रहे हैं सर आपके क्लास में क्वेश्चन करने में सोचना नहीं पड़ता। <laughs> हाँ सब कुछ, क्योंकि मैं भी उसी लेवल से आया हूँ और तो सब कुछ शेयर करता हूँ ताकि आपको सवाल की ज़रूरत ही नहीं पड़ता, पहली बात तो। शुक्रिया, थैंक यू। तो कुछ इस तरह से आज के जो तीन फिगर मैंने लेके आया तो आपको दिखाना था। और थैंक यू सो मच बने रहने के लिए। मुझे, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा और आप भी प्रैक्टिस करेंगे। आपको खुद को ही प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बहुत कुछ अच्छा नहीं करना, बहुत कुछ किसी के जैसा नहीं करना, आपको बस प्रैक्टिस करना आपके जैसा। तो आप कोशिश करेंगे धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे। तो फिर से एक बार मैं सबको थैंक यू कहना चाहूँगा। बहुत सारे लोग जुड़ा है, जुड़े हैं और थैंक यू सो मच। आप चैनल में कमेंट, सब्सक्राइब जो भी आपको ठीक लगता करिए, तो मेरा काम है, फिर मैं आगे भी आपको शेयर करता रहूँगा। Thank you, thank you, <laughs> thank you Sharmishtha ma'am, thank you, thank you all, सभी को धन्यवाद, टाटा, और मिलते हैं नेक्स्ट एक कंपोजिशन के साथ। डेली मैं फास्ट वीडियो भी दे रहा हूँ, जितने भी फास्ट वीडियो आता है वो सब क्लासेस का है। जितने भी फास्ट वीडियो आ रहा है यूट्यूब में वो सब क्लासेस का है, तो वो आप समझ सकते हैं जो क्लासेस में क्या दिखाया जाता है। और रिव्यू पार्ट को मैं दिखाता नहीं फास्ट वीडियो में, क्योंकि रिव्यू पार्ट वो पर्सनल हो जाता है, कोई कोई आर्टिस्ट ज्वाइन करते हैं तो पर्सनल मैटर है वो, वो शेयर नहीं होता। बट क्लासेस जो है फास्ट करके वो जो हर रोज़ आता है वो क्लासेस का है। तो ऐसा नहीं कि क्लास में कुछ अलग से और बाहर कुछ अलग से, ऐसा नहीं होता। जो भी बेस्ट करना होता है वो क्लास में दिया जाता है सब्जेक्ट। तो हर बार वो जो आप पेंटिंग देखते हैं इंस्टाग्राम और हर जहाँ भी देखते हैं वो क्लासेस का ही है, मेरा खुद का कुछ नहीं, सब क्लासेस में मैं भी सीखता हूँ, साथ में सिखाता भी हूँ।
Thank you Chanda ma'am. <laughs> Thank you, thank you. Drawing and art Dharmendra ji, Anita Agarwal ji, thank you so much. Clarissa ma'am, you truly are an amazing teacher. Thank you Clarissa ma'am. <laughs> Avtar very nice, thank you, thank you so much. मिलते फिर नेक्स्ट कंपोजिशन के साथ। जरूर प्रैक्टिस कीजिए और होगा आपसे, बिल्कुल होगा, आप कर सकते हैं आसानी से, बहुत कुछ भी नहीं है। हाँ, आपके रिव्यू चाहिए, आपके पेंटिंग के रिव्यू चाहिए, उसके लिए क्लासेस जो भी आपके आसपास शहर मिलते हैं, जो भी आपको सूटेबल लगता है, जिसके टाइप आप सीखना चाहते हैं, आप ज्वाइन करें या इस तरह से यूट्यूब में भी फॉलो करके आप सीख सकते हैं, ठीक है। तो जैसे जैसे मैं हर चीज़ को बताया तो आप उसे भी फॉलो करके आप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं। Thank you, tata, bye bye.